हेलो एवरीवन, मैं एमडी यादव और आप देख रहे हैं SURYODAY Success Point। आज के इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे कक्षा पाँच की गणित के कुछ प्रश्न जो कि इम्पोर्टेंट है। और ये जो प्रश्न हमने लिए हैं वो वर्कशीट फोर है, क्योंकि इससे ऑलरेडी पहले हम तीन सॉल्व कर चुके हैं। ठीक है, ये जो प्रश्न है वो गुणज एवं गुणनखंड से संबंधित है, जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला प्रश्न से। वो पहला प्रश्न है कि दो के गुणज पर गोला बनाइए। दो के गुणज मतलब दो का गुणज मतलब जो दो के पहाड़े में आ रहा हो, तो दो के पहाड़े में तीन नहीं आता, चार आता है तो गोला बना दीजिए। सात नहीं आता, नौ नहीं आता, दस आता है, हाँ दो पंजे दस होता है। ग्यारह नहीं आता, दो सत्ते चौदह होता है। नेक्स्ट प्रश्न दो, सात के गुणज पर, तो गुणज वाला ही है, सात के गुणज मतलब आठ तो नहीं है, चौदह, सात दूनी चौदह, पंद्रह नहीं है, सात तिया इक्कीस, बाईस नहीं है, तेईस नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट है पंद्रह के गुणनखंड पर गोला। अब अपन ने गुणज वाला सॉल्व किया, अब क्या आया गुणनखंड वाला। अब गुणनखंड का मतलब क्या होता है, वह संख्या जो पंद्रह जिसके पहाड़े में आती है, पंद्रह जिसके पहाड़े में, जैसे एक के पहाड़े में सारी संख्या आती है तो एक आ जाएगा, तीन के पहाड़े में आती है पंद्रह, तीन पंजे पंद्रह, हाँ। सात में नहीं आती, पांच का पंद्रह आती है, और पंद्रह के पहाड़े में पंद्रह आता है, तो पंद्रह के गुणनखंड हो गए एक, तीन, पांच और पंद्रह। नेक्स्ट है साठ के गुणनखंड पर गोला बनाइए, एक तो सब में आएगी, दो भी है, बारह पंजे साठ होता है, बीस तिया साठ होता है, तीस दूनी साठ होता है, तो ये सारे क्या है इसके गुणनखंड है। नेक्स्ट है तीन और चार के समान गुणज पर गोला। समान गुणज मतलब तीन के पहाड़े में भी आता है और चार के में आता है, तो आठ चार में आता है पर तीन में नहीं आता, नौ तीन में आता है पर चार में नहीं आता, बारह तीन में भी आता है और चार में भी आता है, पंद्रह तीन में आता है, बी तीस जो है वो तीन में आता है, छत्तीस दोनों में आ जाएगा, साठ भी दोनों में ही आ जाएगा। नेक्स्ट पंद्रह और बीस के समान गुणनखंड पर गोला, पंद्रह का भी हो और बीस का भी हो, तो एक तो दोनों का ही है, पांच दोनों का ही है, ठीक है, तो ये दोनों ही है, एक और पांच केवल। नेक्स्ट निम्न के अंकों के गुणज लिखिए। अब गुणज लिखना है मतलब पहाड़ा लिखना है उस संख्या का। जैसे निम्न अंकों के गुणज लिखिए तो चार का पहाड़ा लिख दीजिए, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार त्रिका बारह, चार चौके सोलह, चारों पंजे बीस, पांच तक लिखते रहे अपन। बारह का बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस, बारह तिया छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, बारह पंजे साठ। पच्चीस का पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस दो पचास, पच्चीस ती पिचहत्तर, पच्चीस चौक सौ और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस। निम्न संख्याओं के गुणनखंड लिखने हैं। अब गुणनखंड का मतलब है पच्चीस किसके पाड़े में आता है, तो एक में आता है, पांच में आता है और पच्चीस में आता है। चालीस, एक, दो, चार, पाँच, आठ, दस, बीस और चालीस में आता है। बहत्तर, एक, दो, तीन, चार, छः, आठ, नौ, बारह, अट्ठारह, चौबीस, छत्तीस और बहत्तर में। तो ये इसके गुणनखंड है। नेक्स्ट है, वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करो जिसका 45 व 75 दोनों में पूरा पूरा भाग जाता है। तो सबसे पहले 45 के गुणनखंड निकाल लीजिए, फिर 75 के। तो 45 के के गुणनखंड, फिर 75 के गुणनखंड, फिर उसके बाद में निकालेंगे समान गुणनखंड। नेक्स्ट हम निकालेंगे सबसे बड़ा सबसे बड़ा समान गुणनखंड, सबसे बड़ा समान गुणनखंड। 45 के गुणनखंड एक, तीन, पाँच, एक, तीन, पाँच, नौ, पंद्रह और पैंतालीस। बहत्तर के, पिचहत्तर के में एक, तीन, पाँच, पंद्रह, पच्चीस और पिचहत्तर। अब समान गुणनखंड कौन कौन से? एक है, तीन है, पाँच है, पंद्रह है। सबसे बड़ा समान गुणनखंड क्या है? पंद्रह। तो संख्या आंसर क्या हो जाएगा इसका? पंद्रह। आंसर क्या हो जाएगा? पंद्रह। नेक्स्ट अगला वाला, और अगला जो है वो है तीन बर्तनों में क्रमशः बीस लीटर, चालीस लीटर एवं साठ लीटर दूध भरा हुआ है। ठीक है, बड़े से बड़ा नाम नाप बताइए, नाप ज्ञात कीजिए जो तीनों बर्तनों के दूध को पूरा पूरा नाप सके। सबसे पहले हम निकालेंगे बीस के गुणनखंड, जिसे हमने ऊपर वाला प्रश्न किया वैसे ही इसको भी सॉल्व करना है। बीस लीटर, चालीस और साठ के गुणनखंड, तो बीस के गुणनखंड, चालीस के गुणनखंड, नेक्स्ट है साठ के गुणनखंड। बीस के गुणनखंड एक, दो, चार, एक, दो, चार, पाँच, दस और बीस। चालीस के क्या क्या है? एक, दो, चार, पाँच, आठ, दस, बीस और चालीस। नेक्स्ट है साठ के कौन कौन से हैं? एक, दो भी है, तीन, चार है, पाँच है, छः है, दस है, बारह है, बीस है, तीस है और साठ है।
ठीक है ना, यहाँ तक हो गया हमारा। अब हमें क्या करना है, सब समान गुणनखंड जो है वो निकालना है। क्या निकालना है, समान गुणनखंड, समान गुणनखंड। समान में एक है सबसे समान, दो भी है, चार है, पांच भी है, दस है और बीस है। ठीक है, समान निकाल लिया। सबसे बड़ा जो है इसमें कौन सा है, बीस है। सबसे बड़ा समान गुणनखंड, सबसे बड़ा समान गुणनखंड, ठीक है ना, सबसे बड़ा समान गुणनखंड कौन सा है, बीस है। ठीक है ना, आंसर कितना आया हमारा, बीस। आंसर कितना हो गया, बीस हो गया। तो हम इसका लिखेंगे कि बड़े से बड़ा नाप क्या होगा, बड़े से बड़ा नाप कितना हो जाएगा, बीस लीटर। आंसर क्या हुआ, बीस लीटर। इंपॉर्टेंट है आपके लिए एग्जाम में, इसमें से ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है वो इस टाइप का और इस टाइप का पूछा जाएगा। छोटे क्वेश्चन जो आपने एक से आठ नंबर तक किए थे उनमें से पूछे जाएंगे। इंपॉर्टेंट है। वीडियो यदि पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि नेक्स्ट आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो जाए। Thank you so much.